ओम कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। बोलो बम बम महादेव बम बम। देवी और सज्जनों, आज के इस वीडियो में मैं आपको सूर्य पर्वत के बारे में बताने जा रहा हूं। सूर्य पर्वत को देखें और जीवन में आगे होने वाली घटनाओं को आप पहले ही जान लें। आज के इस वीडियो का विषय यही है, टॉपिक यही है। सूर्य पर्वत पर में जब आपको हलचल दिखाई दे, सूर्य पर्वत पर में जब होने वाली कुछ ऐसे चिन्ह, कुछ ऐसी रेखाएं दिखाई दे, तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि उसको देखते ही आप पकड़ ले कि अच्छा ये ये घटनाएं होने जा रही है जीवन में। आइए इसको समझते हैं देवी और सज्जनों। सबसे पहले तो आप ये जान लें कि सूर्य पर्वत है कौन सा। अभी आपके सामने में जो तस्वीर है उसमें ये दिखाई दे रहा है, अनामिका उंगली है ये, और अनामिका उंगली के जस्ट नीचे का जो ये वाला भाग है जहां सूर्य लिखा हुआ है वही सूर्य पर्वत है देवी और सज्जनों। इस जगह को देख करके, इस जगह पर होने वाले विभिन्न परिवर्तन को देख करके आज आप अपने जीवन में होने वाली बहुत सारी घटनाओं को जान लेंगे, सीख लेंगे। लेकिन जो लोग मुझसे पर्सनली अपनी हस्तरेखा अथवा जन्म कुंडली के अनुसार अपने भविष्य के बारे में जानना चाहते हैं, उन सभी लोगों के लिए मेरा व्हाट्सएप नंबर है seven zero six two seven five seven double nine six. इस नंबर पर मैं अपनी जन्म तारीख, जन्म समय, जन्म स्थान और दोनों हाथ के हथेली का फोटो आपको भेजना है। फिर आपको सही और एक्यूरेट जानकारी जो है प्राप्त होगी। ये एक पेड सर्विस है, फीस जमा होने के बाद आपको इसकी जानकारी प्राप्त हो पाएगी। आइए देवी और सज्जनों, चर्चा को आरंभ करें और जानने की कोशिश करें कि सूर्य पर्वत आखिर क्या-क्या कहता है। देवी और सज्जनों, अगर आपके हस्तरेखा में सूर्य पर्वत पर में एक रेखा हो, एक रेखा का अर्थ है कि अगर इस प्रकार से कोई भी एक लाइन अगर इस सूर्य पर्वत पर में किधर से भी अगर एक लाइन खिंचा हुआ जब आपको सूर्य पर्वत पर दिखाई देने लगे तो आप समझ जाएं कि आपको धन प्राप्ति होने वाला है, कुछ मोटा पैसा मिलने वाला है। आप समझ जाएं कि आपके मान सम्मान प्रतिष्ठा में जो है सो बहुत सारी वृद्धि होने वाली है, समाज आपको सम्मानित करने जा रहा है। देवी और सज्जनों, इसी में जब आप बहुत सारी रेखा देखें कि सूर्य पर्वत पर एक से अधिक रेखा है, दो, तीन, चार, कैसे भी करके रेखा अगर एक से ज्यादा अगर सूर्य पर्वत पर दिखाई दे अनामिका उंगली के जस्ट नीचे, तो ये समझ लें कि आपकी रुचि जो है सो कलात्मक होने जा रही है, आपकी रुचि जो है सो कला के तरफ आपका रुझान होने जा रहा है, आपकी रुचि जो है सो किसी न किसी फील्ड में जो है सो इस प्रकार से दिख रही है जो कला से जुड़ा हुआ क्षेत्र है। बहुत सारी रेखाओं का सूर्य पर्वत पर होना ये भी दर्शाता है कि आपको किसी प्रकार की उच्च राजकीय पद की प्राप्ति होने जा रही है। किसी भी प्रकार के हाई लेवल का कोई बड़ा पद जो है, गवर्नमेंट सर्विस जो है सो आपको मिलने वाली है। कोई बहुत बड़े ऑफिसर वगैरह आप बनने वाले हैं। आपस में अगर सूर्य पर्वत पर में रेखाएं कटती हुई प्रतीत हो, जैसे मैंने अभी दिया है, रेखाएं अगर मान लो कि इस प्रकार से कटती हुई प्रतीत हो, कैसे भी करके अगर एक रेखा दूसरे रेखा को अगर काट रहा हो, कहीं से भी कोई भी रेखा सूर्य पर्वत पर में, तो ये समझ लें कि नौकरी में बड़ी परेशानी आने वाली है। नौकरी में कुछ बड़ी समस्याओं का आपको सामना करना पड़ सकता है। नौकरी में कुछ न कुछ समस्या जो है आपके सामने में आ सकती है। देवी और सज्जनों, सूर्य पर्वत को और ध्यान से देखें और आप ये समझें कि अगर सूर्य पर्वत पर में कोई बिंदु है, इस प्रकार से ये सूर्य पर्वत है और यहाँ पर मैं किसी भी प्रकार का कोई एक बिंदु यहाँ पर मैं इस प्रकार से आ गया, कोई एक पॉइंट, तो पॉइंट सूर्य पर्वत पर में आ जाए तो ये समझ लें कि आपके मान सम्मान में नुकसान होने वाला है। आपके सम्मान में हानि के संकेत जो हैं सो दिखाई दे रहे हैं, नुकसान के संकेत दिखाई दे रहे हैं। इसलिए पॉइंट जब ही आए बस तुरंत सावधान हो जाएं। आप देखें कि अगर आपके सूर्य पर्वत पर में किसी प्रकार का कोई क्रॉस का चिन्ह बन रहा हो, कैसे भी करके क्रॉस का चिन्ह इस प्रकार से अगर बन रहा हो, तो आप ये समझ लें कि स्वयं की गलतियां तथा ख्याति में कमी आपको देखने को मिलेगी। अपनी खुद से आपको बहुत सारा गलती देखने को मिलेगा और ख्याति में जो है सो कमी देखने को मिलेगी। आपको बहुत सारा जो है सो कमी देखने को मिलेगा, कुछ न कुछ परेशानी, कुछ न कुछ समस्या जो है सो सामने आ सकती है। गलतियां बहुत हो सकती है, एक के बाद एक गलती करते चले जाएंगे आप और आपके मान सम्मान ख्याति में भी कमी जो है सो आपको देखने को मिलेगी अगर क्रॉस का साइन सूर्य पर्वत पर दिखाई दे तो। सूर्य पर्वत पर में अगर देवी और सज्जनों आपको स्टार बनता हुआ नजर आए, इस प्रकार से नक्षत्र तारा अगर बनता हुआ नजर आए, तो आप ये समझ लें कि असाधारण प्रसिद्धि होने वाली है। रैंडम कहते हैं ना कि रातों रात वायरल हो जाना, कुछ ना कुछ ऐसा काम करेंगे जिसके कारण से रातों रात वायरल हो जाएंगे, चारों तरफ आपके बारे में चर्चा होने लगेगी, चारों तरफ आपके बारे में लोग जानने लगेंगे। असाधारण प्रसिद्धि और मोटा पैसा हाथ लग सकता है, किसी बड़े पद की आपको प्राप्ति हो सकती है, समाज आपको किसी बड़े पद पर में जो है सो बैठा सकता है। देवी और सज्जनों, अगर आपके सूर्य पर्वत पर में स्क्वायर का साइन बन जाए, स्क्वायर यानी कि वर्ग का चिन्ह, वर्ग का चिन्ह अर्थात ये वर्ग का चिन्ह अगर आपके सूर्य पर्वत पर में बन जाए देवी और सज्जनों, तो आप ये समझें कि सामाजिक सम्मान की आपको प्राप्ति होने वाली है। समाज में आपको मान सम्मान मिलने वाला है। समाज में आपको जो है सो कुछ बड़ा प्राप्त होने की संभावना जो है सो दिखाई दे रही है। हर तरफ समाज में लोग आपको प्रतिष्ठा प्रदान करेंगे। अगर आपको सूर्य पर्वत पर में सर्कल इस प्रकार से बनता हुआ दिखाई दे, वृत्त का चिन्ह अगर दिखाई दे, सर्कल का चिन्ह दिखाई दे, तो आप समझ लें कि आपको विदेश यात्रा का योग बन रहा है। सूर्य पर्वत पर में सर्किल का चिन्ह दिखना यानी कि विदेश यात्रा के योग, आपके लिए विदेश यात्रा जाने का योग बनने वाला है बहुत जल्द। विदेश यात्रा आप अपने राज्य से दूसरे राज्य भी जाएंगे वो भी गिनती में आएगी, और आप अपने देश से दूसरे देश में जाएंगे वो भी गिनती में आएगी। अगर आपके सूर्य पर्वत पर में त्रिभुज बनता हुआ दिखाई दे, ट्रायंगल, तो क्या होगा? त्रिभुज का बनना ये दर्शाता है कि कला एवं शिक्षा के क्षेत्र में आपको कोई बड़ा सम्मान मिलने वाला है। सूर्य पर्वत पर में ट्रायंगल का साइन बनना अर्थात आपको कला एवं शिक्षा के क्षेत्र में किसी बड़े उच्च सम्मान की प्राप्ति। अगर आपको इस जगह पर में जाली दिखाई दे, जाल बनता हुआ दिखाई दे इस प्रकार से, ये जो है ऐसे करके दो चार लाइन खींची हुई है और ऐसे करके ये देख लो ये जाल हो गया। ये इस प्रकार से अगर कोई जाल बनता हुआ दिखाई दे तो आप समझ जाएं कि आपकी निंदा होने वाली है, आपकी मानहानि होने वाली है, आपको जो है कुछ न कुछ कलंक लगने वाला है, कुछ न कुछ बड़ी परेशानी आपके प्रतिष्ठा को लेकर के सामने आने वाली है। तो देवी और सज्जनों, आज आपने सूर्य पर्वत पर में होने वाले विभिन्न चिन्हों को, तरीकों को देख करके सीखा कि कैसे सूर्य पर्वत को देख करके जीवन में होने वाले आगे के घटनाओं को पहले ही जाना जा सकता है, आप समझ चुके। लेकिन एक सूर्य पर्वत को देख करके ही पूरी हस्तरेखा का अनुमान लगाना गलत होगा। देवी और सज्जनों, हमने इससे पहले आपको गुरु पर्वत और शनि पर्वत का बता रखा है, आप चाहें तो उसको देख सकते हैं। वैसे मैं लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। अगर आप पर्सनली मुझसे अपनी हस्तरेखा अथवा जन्म कुंडली के अनुसार अपने भविष्य के बारे में जानना चाहते हैं तो ये व्हाट्सएप नंबर है seven zero six two seven five seven double nine six. इस नंबर पर मैं आपको अपनी जन्म तारीख, जन्म समय, जन्म स्थान, दोनों हाथ के हथेली का फोटो भेजना है। ये एक पेड सर्विस है, फीस जमा करेंगे, आपको सही और एक्यूरेट जानकारी प्राप्त होगी। देवी और सज्जनों, उम्मीद करता हूं कि आपको हमारा ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा।
अगर आपको पसंद आया, अच्छा लगा, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके इसके बेल आइकन के बटन को दबाएं। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम। बोलिए राधे।